ओके, तो इस क्वेश्चन में क्या गिवन है उसने बोला है कि सेवन स्टूडेंट्स जिनके नाम यहाँ पर दिए हुए हैं appeared in an exam and scored marks not necessarily different. Okay, ये आपके पास एक आ, अच्छा पॉइंट है। उसने बोला कि आपके सात स्टूडेंट है, ठीक है, एक एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट करा, उनके मार्क्स आए, लेकिन ये मार्क्स ज़रूरी नहीं है कि सबके क्या हो डिफरेंट हो, मतलब कि किसी किसी के इक्वल भी हो सकते हैं। उसने बोला क्या है कि did N scored more than O, क्या एन के मार्क्स ओ से ज़्यादा आए थे? हमें ये चीज़ फाइंड आउट करनी है। तो स्टेटमेंट फर्स्ट पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। उसने हमें क्या बताया कि M did not score less than N, M N से लेस स्कोर नहीं करता। इसका मतलब क्या, एम एन से या तो ज़्यादा स्कोर कर सकता है या फिर इक्वल स्कोर कर सकता है, ठीक है। उसके बाद उसने बात करी है क्या, एन की बात उसने कंटिन्यू करी है कि who did not score greater than Z, जो एन के मार्क्स हैं वो जेड से ज़्यादा नहीं है, ग्रेटर नहीं है। इसका मतलब क्या हो सकता है, एन के मार्क्स जेड से लेस हो सकते हैं या फिर इक्वल हो सकते हैं, ठीक है। मैं इस लाइन का मतलब ये बना सकता हूँ ना। उसके बाद देखिए उसने बात करी है ई की, क्या बोला है उसने कि ई स्कोर्ड ईदर लेस और इक्वल टू ओ। ई के जो मार्क्स हैं वो क्या है, या तो वो लेस है या फिर इक्वल टू है किससे, ओ से। उसके बाद उसने इसी को कंटिन्यू कराया क्या कि O who scored equal to G, और ओ के मार्क्स कितने, जी के बराबर है, ठीक है। उसके बाद D scored same marks है जेड, डी के मार्क्स सेम है किससे, जेड से, बट लेसर देन ई, लेकिन डी के जो मार्क्स हैं वो लेस हैं किससे, ई से, ठीक है। इतनी आपके पास इंफॉर्मेशन है स्टेटमेंट फर्स्ट से। अब हम इसका किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, देखो अगर मैं इसको बेस मानकर चलता हूँ कि एन यहाँ पर है, ठीक है, जेड यहाँ पर है, एम यहाँ पर है। अब देखो अगर मैं इसका यूज़ करता हूँ, इन that case Z यहाँ पर तो जेड इक्वल टू किसके, डी के है, मतलब ये बना सकता हूँ। और जो डी है वो लेस है किससे, ई से, मतलब आपके पास ई यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद मैं इस वाली लाइन को यूज़ कर सकता हूँ कैसे, कि जो ई के मार्क्स हैं वो लेस देन इक्वल टू हैं किससे, ओ से, और ओ के मार्क्स इक्वल टू हैं जी से। अब उसने बात किस आ, किस किस की करी थी, एन की करी थी और ओ की करी थी। उसने ये तो बोला था ना क्या एन के मार्क्स ज़्यादा आए हैं ओ से, तो देखो इनके बीच में अगर हम बात करें तो ये एक तरीके से जैसे हमारे पास इनइक्वालिटीज़ होती ना, वही है यहाँ पर। तो यहाँ से देखो इनके बीच में क्या रिलेशनशिप आप निकाल सकते हो। आपके पास ये लाइन क्या, I mean ये वाला साइन क्या करेगा, डोमिनेट करेगा। तो मैं ये चीज़ बोल सकता हूँ ना कि ओ जो है वो ग्रेटर है किससे, एन से, मतलब ओ के मार्क्स ज़्यादा आए हैं किससे, एन से। उसने पूछा था हमसे क्या कि क्या एन के मार्क्स ज़्यादा आए हैं ओ से, तो हम यहाँ से बोल सकते हैं ना कि नहीं, एन के मार्क्स ज़्यादा नहीं आए, इसका मतलब मैं इसके आंसर को फाइंड आउट कर सकता हूँ। ठीक है, समझ में आ गया। इसलिए first is sufficient to answer this question. Clear हो गया। सेकंड की बात करते हैं हम लोग। देखिए सेकंड में उसने क्या बोला है कि Z did not score greater than D। Z के मार्क्स ग्रेटर नहीं आए हैं D से। अगर ग्रेटर नहीं है Z के मार्क्स, इसका मतलब Z के मार्क्स लेस देन हो सकते हैं और इक्वल टू हो सकते हैं D से। ठीक है, उसके बाद उसने आगे कंटिन्यू कराया क्या कि D who neither scored less than और इक्वल टू E। जो D के मार्क्स हैं वो ना ही लेस हैं और ना ही इक्वल हैं, इसका मतलब जो D के मार्क्स होंगे वो क्या होंगे, वो ग्रेटर होंगे किससे, E से। ठीक है, उसके बाद देखो उसने बोला कि M did not score greater than N, M के मार्क्स ज़्यादा नहीं है किससे, N से, इसका मतलब M के marks less than equal to होंगे किससे, N से। उसके बाद उसने कंटिन्यू करा है क्या कि N who scored same as Z, जो N है उसके मार्क्स सेम है किसकी तरह, Z की तरह। ठीक है, उसके बाद E scored less than O, E के जो मार्क्स हैं वो लेस है किससे, O से। ठीक है, who neither scored greater than nor equal to G, और उसके मार्क्स जो हैं वो ना ही ग्रेटर है ना ही इक्वल टू है, इसका मतलब लेस होंगे जी से। तो अब देखो इनको कैसे यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं इसको यूज़ करना चाहता हूँ यहाँ पर तो मैं ये बोल सकता हूँ, फिर अगर मैं इसको यूज़ करना चाहता हूँ यहाँ पर तो एन यहाँ पर है और एम यहाँ पर हो जाएगा। अब फिर देखो एम सॉरी एन और ओ के बीच में अगर मैं रिलेशनशिप निकालना चाहूँ तो यहाँ पर देखो ये आपके पास दोनों साइंस क्या हैं, वो अपोजिट डायरेक्शन में फेस कर रहे हैं, इसका मतलब एन और ओ के बीच में हम कोई भी रिलेशनशिप फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं। अगर हम इन दोनों के बीच में कोई भी रिलेशनशिप फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं तो हम ये भी नहीं पता कर सकते हैं कि एन के मार्क्स ज़्यादा आए हैं ओ से या फिर नहीं आए हैं। तो इसीलिए सेकंड ऑप्शन या फिर second statement is not sufficient to find this answer. ठीक है, सेकंड आपके पास क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। थर्ड की बात करते हैं। देखिए थर्ड में उसने क्या बोला है कि G scored greater than O, G ने ओ से ज़्यादा स्कोर करा है, who neither scored greater than और इक्वल टू ई, और ओ के जो मार्क्स है वो ना ही ग्रेटर है ना ही इक्वल टू है ई से। इसका, इसका मतलब क्या है कि ओ के मार्क्स लेस होंगे किससे, ई से। ठीक है, उसके बाद देखो उसने क्या बोला कि N scored greater than Z, N के जो मार्क्स हैं वो ग्रेटर है किससे, जेड से, but did not scored greater than M, लेकिन जो एन के मार्क्स हैं वो ग्रेटर नहीं है एम से, इसका मतलब क्या होगा, लेस देन इक्वल टू होंगे किससे, एम से। किसकी बात कर रहा है वो? एन की बात कर रहा है, ठीक है। उसके बाद देखो D did not score less than E, D के जो मार्क्स हैं वो लेस नहीं है किससे? ई से। इसका मतलब क्या होगा? वो या तो ज़्यादा हो सकते हैं या फिर इक्वल हो सकते हैं किससे? ई से, ठीक है। But scored equal to Z, मतलब क्या डी के जो मार्क्स हैं वो इक्वल टू किसके? जेड के। अब अगेन अगर मैं इनका यूज़ करता हूँ तो किस तरीके से कर सकता हूँ, देखो आ, अगर मैं इसमें ही कंटिन्यू करना चाहूँ तो अगर मैं इसको यूज़ करता हूँ तो आपके पास ओ यहाँ पर आ जाएगा, जी यहाँ पर आ जाएगा। फिर अगर मैं इसका यूज़ करता हूँ तो एन यहाँ पर आ जाएगा, एम यहाँ पर आ जाएगा। देखो एन और ओ के बीच में अगर हम बात करते हैं तो इनके बीच में देखिए आपके पास क्या रिलेशनशिप आ रहा है, यहाँ पर ये साइन डोमिनेट करेगा। इसका मतलब यहाँ से हम बोल सकते हैं ना कि एन के जो मार्क्स हैं वो ज़्यादा हैं किससे? ओ से। इसका मतलब क्या है, third is also sufficient to answer this question. तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, देखो both first and two together wrong हो गया, only third is sufficient wrong हो गया, एक्सेप्ट टू ऑल टुगेदर, मतलब कि यहाँ पर बात होगी कि फर्स्ट और थर्ड दोनों को जोड़कर, नहीं ये भी आपके पास रॉन्ग हो जाएगा, ऑल टुगेदर ये भी आपके पास रॉन्ग हो जाएगा, मतलब इसका राइट आंसर ई हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर आ किससे रहा था, अकेले फर्स्ट से या फिर अकेले थर्ड से, ठीक है। I hope question clear हो गया होगा। Thank you so much.